हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 30 मई 2019 और यह हमारी एक क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, अभी लास्ट पाँच दिन का एक भी वीडियो मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था, मेरा रेलवे जेई का पेपर था, इसलिए मैंने ये वीडियो नहीं डाला। लेकिन आज से डेली एक वीडियो आपके लिए करंट अफेयर का आएगा एमपी से रिलेटेड। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में मध्य प्रदेश के किन खिलाड़ियों को भारतीय ताइक्वांडो टीम में चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है शशांक पटेल और तेजस मिश्रा। हाल ही में शशांक पटेल और तेजस मिश्रा, इन दोनों को, ये मध्य प्रदेश के रहवासी हैं और इन दोनों को भारतीय ताइक्वांडो टीम में शामिल किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, वर्ल्ड स्कूल कॉम्बैक्ट गेम्स के लिए भारतीय टीम में इन दोनों को चुना गया है। यह प्रतियोगिता हंगरी में 16 से 21 जून तक आयोजित की जाएगी। इस प्रतिस्पर्धा में शशांक तिहत्तर किलोग्राम और तेजस तिरसठ किलोग्राम भारत वर्ग में हिस्सा लेंगे। दोस्तों, इन दोनों ने स्वर्ण पदक भी जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय को यूएन मिशन के लिए कमांडर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है शैलेश तैंकर। हाल ही में शैलेश तैंकर को यूएन मिशन के लिए, ये भारत के रहने वाले हैं और यूएन मिशन के लिए कमांडर बनाया गया है। दोस्तों, यूएन महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने भारतीय सेना के अधिकारी लेफ्टिनेंट जनरल शैलेश ताइनकर को साउथ सूडान के यूएन मिशन का फोर्स कमांडर बनाया है। सेना मेडल और विशिष्ट सेना मेडल से सम्मानित संतावन वर्षीय शैलेश तैनकर फ्रैंक कमांजी का स्थान लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस दो ऑफिस को मर्ज करके नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है केंद्रीय सांख्यिकी मंत्रालय और नेशनल सैंपल सर्वे। इन दोनों ऑफिसों को मिलाकर हाल ही में केंद्र सरकार ने नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस बनाया है।
दोस्तों, हाल ही में केंद्र सरकार ने 23 मई को आदेश जारी किया है, एनएसओ का नेतृत्व सचिव स्तर पर किया जाएगा, यानी नेशनल एस स्टैटिस्टिक्स ऑफिस का जो नेतृत्व है वह सचिव स्तर पर किया जाएगा। Next question, Frederick Arena Bruning ने हाल ही में किस पुरस्कार को लौटाने की पेशकश की है? तो इसका सही ऑप्शन है पद्मश्री। हाल ही में फेडरिक एरिना ब्रूनिंग ने पद्मश्री लौटाने की पेशकश की है। दोस्तों, आपको बता दें, 25 साल में हजारों गायों यानी काउस की सेवा पर उनकी जान बचा चुकी फेडरिक एरिना ब्रूनिंग ने पद्मश्री लौटाने की पेशकश की है। आपको बता दें, फेडरिक को इसी साल गौ सेवा के लिए पद्मश्री दिया गया था। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, ये आखिर क्यों पद्मश्री लौटाना चाहती हैं उसके बारे में भी। तो फेडरिक एरिना भारत में ही रहना चाहती हैं और इसलिए इन्होंने वीजा बढ़ाने का आवेदन दिया था, लेकिन विदेश मंत्रालय ने आवेदन को खारिज कर दिया, जिस कारण फेडरिक एरिना ब्रूनिंग ने यह पद्मश्री लौटाने की पेशकश की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अपूर्वी चंदेला ने कितने मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है 10 मीटर। हाल ही में अपूर्वी चंदेला ने 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। दोस्तों, भारत की अपूर्वी चंदेला ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल जीत लिया है। दोस्तों, यह है अपूर्वी चंदेला का सीजन का दूसरा वर्ल्ड कप गोल्ड मेडल है। दोस्तों, इससे पहले इन्होंने फरवरी में दिल्ली वर्ल्ड कप में भी वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता था और अब इन्होंने जर्मनी के म्यूनिख में 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में कृष्णा सांदीपनी महोत्सव का समापन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। हाल ही में उज्जैन जिले में कृष्णा सांदीपनी समारोह या महोत्सव का समापन हुआ है। दोस्तों, तीन दिवसीय इस महोत्सव में कंपटीशन सेशन में देश भर के 200 कलाकारों ने प्रतिभा दिखाई थी। दोस्तों, इसमें देश के अलग-अलग हिस्सों से आए कलाकारों ने एकल, युगल और समूह में पारंपरिक नृत्य किए थे। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है उज्जैन। भारत का ग्रीनविच और मंगल की जन्म स्थली के नाम से उज्जैन को जाना जाता है। रुद्र सागर झील में न्याय स्थल उज्जैन में ही बनाया गया है। दोस्तों, ब्रह्मगुप्त ने शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में किया था। आपको बता दें, प्रति बारह वर्ष में कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है उज्जैन में। भरथरी की गुफाएँ उज्जैन में ही स्थित हैं। दोस्तों, जंतर मंतर राजा जयसिंह द्वारा खगोलीय वेधशाला बनाई गई है उज्जैन में।
देश के 12 ज्योतिर्लिंग में से एक ज्योतिर्लिंग, जिसे हम महाकाल के नाम से जानते हैं, यह उज्जैन में ही स्थित है। महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय और मालवा उत्सव ये उज्जैन में ही मनाए जाते हैं। दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में ही बनाया गया है। तो इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में दो गांवों को टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मांडू। हाल ही में मांडू शहर के दो गांवों को टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा। दोस्तों, मांडू में आने वाले देसी और विदेशी सैलानियों को अब यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य और आदिवासी संस्कृति को करीब से जानने के लिए ये दोनों गांवों को टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा। पर्यटन विभाग आदिवासी गांव मालीपुरा और लंबा तालाब क्षेत्र को टूरिस्ट विलेज के रूप में विकसित करने का प्रयास कर रहा है। दोस्तों, वन क्षेत्र और खाइयों में बसे इन गांवों में आदिवासी बस्तियों के साथ झोपड़ीनुमा हट्स बनाए जाएंगे, जो बाहर से आदिवासी संस्कृति के रूप में अंदर से सर्व सुविधा युक्त दिखाई देंगे और ये होंगे भी। तो आपको याद रखना है, ये दोनों गांव हैं मालीपुरा और लंबा तालाब, जिन्हें मांडू के टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे राजभवन का सचिव बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मनोहर दुबे। हाल ही में मनोहर दुबे को राजभवन का सचिव बनाया गया है। दोस्तों, मनोहर दुबे ये सागर संभाग के लोकायुक्त थे। दोस्तों, आपको बता दें, इसके साथ ही madhya pradesh में बहुत से आईपीएस और आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ है। 2001 बैच के आईएएस अधिकारी जनक कुमार जैन को भी हाल ही में शहडोल कमिश्नर पद से हटाकर सचिव राज्य सरकार बनाया गया था, लेकिन अभी तक इनकी पदस्थापना नहीं हुई थी और राजभवन में सचिव के रूप में हाल ही में मनोहर दुबे को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के लिए कृत्रिम वर्षा हेतु 30 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है महाराष्ट्र। हाल ही में महाराष्ट्र में कृत्रिम वर्षा हेतु राज्य को 30 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत हुई है। दोस्तों, महाराष्ट्र भीषण गर्मी झेल रहा है और यहाँ पर हाल ही में जल्दी ही कृत्रिम वर्षा कराई जाएगी। अभी वहां 28 जलाशयों में जल स्तर शून्य की के कगार पर पहुंच गया है। इसमें जरूरी क्लाउड सीडिंग के जरिए 30 करोड़ रुपए की मंजूरी के साथ यह कृत्रिम वर्षा कराई जाएगी। 2003 में महाराष्ट्र की 22 तालुका में पहली बार कृत्रिम वर्षा कराई गई थी, तब इस पर साढ़े पांच करोड़ रुपए का खर्च आया था और अब दूसरी बार यह 30 करोड़ रुपए के साथ कृत्रिम वर्षा कराई जाएगी महाराष्ट्र में। दोस्तों, अब बात आई है महाराष्ट्र की, तो आपको मैप में महाराष्ट्र के बारे में बता दें। मैप में ये जगह महाराष्ट्र को दर्शाती है। महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गवर्नर हैं विद्यासागर राव। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस और महाराष्ट्र के राजधानी है मुंबई। तो दोस्तों, इतना आपको महाराष्ट्र के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्ज्वला योजना में अब कितने किलो का सिलेंडर दिया जाएगा? जिसका सही ऑप्शन है 5 केजी। उज्ज्वला योजना में अब 5 केजी का सिलेंडर दिया जाएगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में अब ग्रामीण महिलाओं को 5 किलो का छोटा गैस सिलेंडर मिलेगा। यह दो सौ साठ रुपए में रिफिल हो जाएगा। 2016 में इस योजना की बीपीएल परिवारों को सोलह सौ रुपए के सहयोग के साथ गैस कनेक्शन के साथ यह उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी। नई सरकार 8 दिन में 8 करोड़ कनेक्शन देने के लिए योजना बना रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे इंदौर में नया इनकम टैक्स कमिश्नर बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है डीपी हाउकिप। हाल ही में डीपी हाउकिप को इंदौर में नया इनकम टैक्स कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों, ये मणिपुर के रहने वाले हैं और मणिपुर की एक छोटी जगह है जहां पर बिजली नहीं थी, अखबार नहीं था, दो वक्त का भोजन जुटाने के लिए दिन गुजर जाता था। ऐसी जगह और परिस्थितियों से उठकर आईआरएस इंडियन रेवेन्यू सर्विस बने डीपी हाउकिप ने हाल ही में chief commissioner income tax Indore के रूप में कमान संभाली है। दोस्तों, आपको बता दें, ये 1980 में मणिपुर के एक सरकारी विभाग में बाबू थे। इसके बावजूद भी ये यूपीएससी की तैयारी के लिए रोज कॉलेज जाया करते थे। दोस्तों, इनका चयन 1985 में आईआरएस में हुआ था। तो इतना आपको डीपी हाउकिप के बारे में याद रखना है। दुनिया का पहला यूट्यूब चैनल कौन सा बना है जिसके 100 मिलियन सब्सक्राइबर बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है टी सीरीज। दुनिया का ऐसा पहला यूट्यूब चैनल बन गया है टी सीरीज जिसके 100 मिलियन सब्सक्राइबर यूट्यूब पर हो चुके हैं। दोस्तों, आपको टी सीरीज के बारे में बता दें, ये एक म्यूजिक कंपनी है जिसकी स्थापना 11 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। इसे गुलशन कुमार ने बनाया था।
दोस्तों, YouTube पर इसके टोटल व्यूज 71.9 यानी इकहत्तर दशमलव नौ बिलियन है। ये बहुत बड़ा रिकॉर्ड है और ये एक भारतीय चैनल है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है और दुनिया का पहला ऐसा चैनल है जो 100 मिलियन सब्सक्राइबर क्रॉस किए हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में Madhya Pradesh हाई कोर्ट में कितने जजों की नियुक्ति हुई है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का वेट करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। और दोस्तों महीने में कम से कम एक पेड़ अवश्य लगाएं, इससे हमारे पर्यावरण को बहुत लाभ होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।